Hello friends, welcome to knowledge mall. और आज की वीडियो है bihar daroga si pt के लिए 50 क्वेश्चंस के सेट के साथ। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और लगाते हैं पहले क्वेश्चन के सेट के साथ। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है। आंसर है इसका ऑप्शन डी। दिया गया है कि रंगन थिट्टू पक्षी विहार ये नेल्लोर आंध्र प्रदेश में है, तो ये गलत है क्योंकि रंगन थिट्टू पक्षी विहार ये जो है मांड्या कर्नाटक में स्थित है। बाकी के जो ऑप्शन है वो सही है। घाना पक्षी विहार ये भरतपुर राजस्थान में है, सुल्तानपुर पक्षी विहार ये गुरुग्राम हरियाणा में है और सलीम अली पक्षी विहार ये चिराओ गोवा में स्थित है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप निम्नलिखित में से कौन सा है? आंसर है इसका ऑप्शन बी अरब प्रायद्वीप। निम्न में से किसे सॉरी किस कांग्रेस अधिवेशन में पहली बार जन गण मन गाया गया था? आंसर है इसका ऑप्शन ए 1911 के कोलकाता अधिवेशन में। और इसकी अध्यक्षता जो की गई थी वो पंडित विष्णु नारायण धर के द्वारा किया गया था। शिमला सम्मेलन कब हुआ था? आंसर है इसका ऑप्शन सी 1945 में। शिमला सम्मेलन जो हुआ था वो 1945 में हुआ था। 100 अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच खेलने वाली प्रथम भारतीय महिला क्रिकेटर कौन है? आंसर है ऑप्शन बी हरमनप्रीत कौर। विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन सी 25 अप्रैल को। पुस्तक स्वप्न पास के लेखक या फिर लेखिका निम्नलिखित में से कौन है? आंसर है इसका ऑप्शन ए मनीषा कुलश्रेष्ठ। और मनीषा कुलश्रेष्ठ को उसके उपन्यास स्वप्नवास के लिए 2018 में बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नूर सुल्तान निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी है? आंसर है इसका ऑप्शन सी कजाकिस्तान की। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के अगस्त 2020 में अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन है? आंसर है ऑप्शन बी संजय कोठारी। समर्थ योजना का संबंध निम्नलिखित में से किससे है?
आंसर है ऑप्शन ए, कपड़े के क्षेत्र में प्रशिक्षण प्रदान करने का लक्ष्य से। बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें, आंसर है ऑप्शन डी, ना तो निर्यात होता है और ना ही आयात होता है। पहली बार केंद्रीय विधान परिषद हेतु मुस्लिम वर्ग के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था की गई थी। आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 में। भारतीय परिषद अधिनियम 1909 को मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रमुख लक्षण है? आंसर है ऑप्शन सी, मिश्रित अर्थव्यवस्था। विकास का भारतीय मॉडल किसके हितों की सुरक्षा करता है? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, राज्य और व्यक्ति दोनों की। ब्रिटिश सरकार द्वारा किसे 1942 में संविधान निर्माण हेतु भारत भेजा गया? आंसर है option D, sir Stafford Cripps को। किस अनुच्छेद में उल्लिखित है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा? आंसर है ऑप्शन ए, अनुच्छेद एक में। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक। बाकी के जो ऑप्शन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, तो ये लिया गया है आयरलैंड के संविधान से। संघीय व्यवस्था ये लिया गया है कनाडा के संविधान से, और विधि द्वारा स्थापित प्रतिक्रिया सॉरी प्रक्रिया ये लिया गया है जापान के संविधान से। वित्त आयोग का गठन किया जाता है। आंसर है ऑप्शन सी, प्रत्येक पांचवें वर्ष में। बहावी आंदोलन के प्रवर्तक निम्नलिखित में से कौन थे? आंसर है ऑप्शन सी, सैयद अहमद बरेलवी। संघ राज्य क्षेत्र अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किस उच्च न्यायालय के अधीन है?
आंसर है ऑप्शन ए कोलकाता उच्च न्यायालय के अधीन। राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन किस वर्ष हुआ था? आंसर है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ बावन में। राज्यसभा का पहली बार गठन ये हुआ था 3 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था और इसकी पहली बैठक जो हुई थी वो 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। देश में कोरोना वायरस से पहली मृत्यु निम्नलिखित में से किस राज्य में हुई थी? आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी कर्नाटक में। और यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, अगर पूछा जाएगा कि कोरोना वायरस का पहला मामला भारत के कौन से राज्य में, तब तो केरल राज्य में देखा गया था, लेकिन अगर पूछा जाएगा कोरोना से पहली मृत्यु किस राज्य में हुई तो वो कर्नाटक के कलबुर्गी में हुआ था। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2020 के विजेता निम्नलिखित में से कौन है? आंसर है option C Paul R Milgrom. अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2020 में पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन को संयुक्त रूप से दिया गया। राजीव गांधी खेल पुरस्कार 2020 की विजेता मनिका बत्रा का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? आंसर है option number D table tennis से। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 ये पांच लोगों को दिया गया, तो वो आप टोटल याद कर लीजिए क्योंकि इन पांचों में से कोई भी एक पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा देश नवंबर 2020 में पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौता से अलग हो गया? आंसर है ऑप्शन बी अमेरिका। ईरानी ग्रंथ जेंद अवेस्ता से किस बौद्धिक ग्रंथ से समानता पाई जाती है? आंसर है ऑप्शन ए ऋग्वेद से। निम्नलिखित में से कौन सा सुल्तान कुरान को बेचकर आय अर्जित करता था? आंसर है ऑप्शन सी नसरुद्दीन महमूद। निम्नलिखित में से कौन सा एक गलत सुमेलित है?
आंसर है ऑप्शन ए, दिया गया है कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी यंग इंडिया के संस्थापक, तो गलत है क्योंकि यंग इंडिया पत्रिका के संपादक ये महात्मा गांधी थे। बाकी के ऑप्शन सही है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के Jawaharlal Nehru, fighter for freedom के सुभाष चंद्र बोस और history of Indian National Congress के पट्टाभी सीतारमैया। हमारे तंत्र में अधिकतम एटीपी अणुओं को उत्पन्न करने वाला पद निम्नलिखित में से कौन सा है? आंसर है ऑप्शन सी, क्रेब्स चक्र। और ये क्रेब्स चक्र जो है कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। निम्नलिखित में से कौन रासायनिक उर्वरक नहीं है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, सोडियम सल्फेट ही रासायनिक उर्वरक नहीं है। बाकी के जो ऑप्शन है यूरिया, सुपरफॉस्फेट, पोटेशियम नाइट्रेट, ये सभी रासायनिक उर्वरक के उदाहरण हैं। कांच का सबसे महत्वपूर्ण घटक डैश होता है। आंसर है option number C, silica. Red line अभियान का उद्देश्य क्या है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी कि रेड लाइन अभियान का उद्देश्य जो है वो एंटीबायोटिक दवाओं के दुरुपयोग को नियंत्रित करना है। हेपेटाइटिस से शरीर का निम्नलिखित में से कौन सा अंग प्रभावित होता है? आंसर है ऑप्शन बी, यकृत। निम्नलिखित में से किसमें न्यूट्रॉन अनुपस्थित होता है? आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हाइड्रोजन में। हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन जो है अनुपस्थित होता है। निम्नलिखित में से किसके परावर्तन को प्राप्त कर चमगादड़ अपनी मार्ग में अवरोधों को पहचान कर सकती है? आंसर है ऑप्शन ए, पराश्रव्य तरंगों को प्राप्त करके। सत्रहवीं समानांतर रेखा निम्नलिखित में से किन दो देशों की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है? आंसर है ऑप्शन बी, उत्तरी एवं दक्षिणी वियतनाम के बीच। निम्नलिखित में से कौन सा खरीफ फसल नहीं है? आंसर है ऑप्शन डी, गेहूं। गेहूं खरीफ फसल नहीं है बल्कि ये रबी फसल है और चावल, मक्का, सोयाबीन ये सभी खरीफ फसल के उदाहरण हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है?
आंसर है ऑप्शन बी। दिया गया चैत्रा भूमि का संबंध जगजीवन राम से है तो गलत है, क्योंकि चैत्रा भूमि का संबंध बी आर आम्बेडकर से है, यानी कि ये समाधि स्थल है। किसान घाट ये चौधरी चरण सिंह की समाधि स्थल है, वीर भूमि राजीव गांधी की और शांति वन ये जवाहरलाल नेहरू की। निम्नलिखित में से किस मरुस्थल में बुशमैन जनजाति का निवास स्थान है? आंसर है ऑप्शन बी, कालाहारी मरुस्थल में। और ये कालाहारी रेगिस्तान का विस्तार जो है ये बोत्सवाना, नामीबिया तथा दक्षिण अफ्रीका में है और इसी मरुस्थल में बुशमैन जनजाति का निवास स्थान है। वायुमंडल के निम्नलिखित में से किस स्तर में निम्न तापमान दर्ज किया गया है? आंसर है ऑप्शन बी, मध्यमंडल में। एलिशा हीली का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? आंसर है ऑप्शन ए, क्रिकेट से। एलिशा हीली जो है ये ऑस्ट्रेलियाई महिला क्रिकेट खिलाड़ी है और जिसने कि अब तक सबसे अधिक स्टंप लिया है। भारत का सबसे बड़ा तेल शोध तेल शोधनशाला कौन सा है? आंसर है ऑप्शन ए, जामनगर। भारतीय अधिनियमों में से किसके द्वारा भारत परिषद को समाप्त कर दिया गया? आंसर है ऑप्शन सी, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। प्लेइंग इट माई वे किस क्रिकेट खिलाड़ी की आत्मकथा है? आंसर है ऑप्शन सी, सचिन तेंदुलकर की। चटकीरा नृत्य कहाँ का लोक नृत्य है? आंसर है ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश का। किस ताप पर एंजाइम सबसे अच्छा कार्य करता है? आंसर है ऑप्शन सी, 35 से 40 डिग्री सेल्सियस पर। बिहार में किस बैंक की स्थापना सर्वप्रथम हुई थी? आंसर है ऑप्शन डी, इलाहाबाद बैंक की। बिहार सरकार ने सतत जीविकोपार्जन योजना कब से शुरू की? आंसर है ऑप्शन बी, 2018 से। बिहार में शराबबंदी के बाद जीविकोपार्जन योजना की शुरुआत की गई और इसे 5 अगस्त 2018 में प्रारंभ किया गया। न्याय का जंजीर के लिए निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह को याद किया जाता है था या जाता है?
आंसर है ऑप्शन सी जहांगीर को। हरित क्रांति का प्रारंभ किस पंचवर्षीय योजना को माना जाता है? आंसर है ऑप्शन बी तीसरी पंचवर्षीय योजना को। तो ये थे 50 क्वेश्चंस के सेट। आई होप कि स्कोर काफ़ी अच्छा रहा होगा। आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर लिख सकते हैं और ऐसे ही सेट लगाते रहिए, तैयारी को जारी रखिए ताकि आपको आने वाले एग्जाम में इसका फ़ायदा जरूर दिखे। तो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक, कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।